जै श्री कृष्टना श्लो विज ग्यारवा अध्याए सार क्या श्लो विज बताए क्यों अध्याए विश्वरूप दर्शन योगता हाए गहतर जुने कृष्टने आपने मुझे ऐसा है ग्यान दिया परमगोप ने ग्यान बताया दूर मेरा अग्यान दिया किन्तू माधव रूप आपका स्वयन देगना चाता हूँ रखता ते जिसे युक्त आपके दर्शन किया भिलाशा हूँ कृष्टन बोले हे पार्थ नेत्रों से इन वो रूप दिखेगा नई विश्व रूप दूद दिखा तुझे किन्तू तेरा नेत्र टिकेगा नई इसलिए मैं तुझे अलौकिक दिव्य नेत्र ये देता हूँ विश्व रूप ले देख मैं कली हुँ सत्य गुद्वा पर त्रेता हूँ देख द्रश्यां को देखा संजे आगे बतलाते हैं हे राजन महायोगी कृष्ण फिर दिव्य रूप दिखलाते हैं मुकनेक और नेत्र युक्त और दिव्य बूशडो शस्त्र सहित सीमा जिनके विश्तार की नावो कृष्ण नजर अब आते हैं बोले संजे महाराज चाया है प्रकाश घर्ती आकाश में होता ऐसा है प्रतीत बानु एक हजार हो गए प्रकाश में जो सुना था अरजुन ने कलप नना की थी स्वैम प्रभुद सात में स्वैम खरे है परमात मावो बना सोच हीन हर बात में बोले अरजुने कृष्णे आपका ना आदी मद्य नहीं अंत दिखता आप में ही सारे देव भूत संपूल प्राणी और संत दिखता चार और अगनी समान फेला तेज देख पाना बे मुश्किल देखता में जिस और मुझको गदा चक्र और मुकुट फ्रंद दिखता अरजुन कोई कैसा द्रश्य देख रहा है जिसमें दिष्टी उसकी जहां भी जाए वहां है क्रेश्न आँखो देखे इस स्वरूप का वो करते वर्णम कैते दर्ती से आकाश तक हर दिशा में है क्रेश्न विरात रूप में 11 रुद्र 12 आदित और 8 वसुगंदर वयक्ष राक्षर सरिश्यों के समूँ और सभी साध्यगर है समारे श्री कृष्ण में ही करते प्रवेशे अर्जुन को दिखते नेत्र से ये सम्पूल प्राणी सभी देवताई चराचर जगर देख ऐसा विकराल रूप अर्जुन भी भैस भैबीत है कृष्ण से ना कुछ बिन्न दूजा उसे होता ऐसा प्रतीत है कारवोय सॉम उसके साथ ही उसे दिखते कृष्ण के मुख में जाते सब समारे विकराल मुख में माना जैसे कोई सुश्मकीट है अर्जुन वो सब देख रहा अब तक जो कृष्ण ने बतलाया हे विश्णू विकराल रूप ये कैसा और कैसी माया बोले कृष्ण कालों का काल मैं महा काल मैं हिनाश करता युद्ध ना तु कर तब भी मिर्ती होनी है सब की ये समझाया कृष्ण बोले अर्जुन से उठके चले युद्ध कर ले तू शस्त्रू था मन में भैता जिने मारने का हे पार थो उनको मैं मार चुका बर गया था अर्जुन जो दुख से उसे दर्श्च ऐसा दिखलाया सुनो देख लील श्री कृष्ण जी के अर्जुन था दुख से आपार चुका दूप देख ऐसा विराट सुदू बुदू खो बैठे अर्जुन भी खुद को होश में लाते कह रहे आप ही अगनी वायू भी आप प्रह्मा ब्रह्मा के पितायम राज प्रजा के स्वामी भी बारंबार नमस्कार आपको आप सर्वरू ज्यानी भी कर देना है प्रभु शमा कभी भूल वज्य उपहास किया तीनों लोकों में ना समान है कोई आपके जान लिया अर्जुन चलनों में है कृष्ण के शमा मांगे हर गल्ती की रूप चतर बुझ दिखला दो है प्रभु भक्त ने ध्यान किया बोले कृष्ण है अर्जुन तुझ को मैंने विश्वरूप जो दिखलाया पहले तुझ से मेरा रूप ऐसा सिवा तेरे मैंने ना दिखलाया पीत युक तो हो भैस मुक तो हो देख चतर बुझ रूप मेरा कहते संजे फिर विश्वरूप से रूप चतर बुझ दिखलाया देख रूप गदा चक्रशंक के साथ शांत हुआ अर्जुन भी धीरे धीरे सामान्य हो गया मिटी ती शंका अर्जुन की बोले कृष्ण ना यक यदान ना वेद तबसे भी रूप दिखता देवताबी नहीं देख पाते बोले कृष्ण चौंके सुन अर्जुन भी बोले कृष्ण बसनंत भक्ति संभाव से ही ये रूप दिखता मन में जिसके भक्ती हो सची अर्जुन जो रखता हो सची निष्ठा कर्म जिसके हो सचे उसको दर्शन अवश्य ही होगा अर्जन देवता भी नहीं देख पाते मेरा रूप जिसकी तुने की थी इच्छा जैश्री कृष्णा